भारत और England के बीच विशाखापत्तनम में खेले गए दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने शानदार जीत दर्ज की है। मैच के पांचवें दिन भारत ने England को 246 रनों से करारी शिकस्त दी। इस जीत के साथ ही भारत ने 5 मैचों की सीरीज में 1-0 से बढ़त बना ली है। वहीं अपनी धमाकेदार बल्लेबाजी से England के सामने विशाल स्कोर खड़ा करने वाले भारतीय कप्तान विराट कोहली को मैन ऑफ the match घोषित किया गया। मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने 455 रनों का विशाल स्कोर बनाया था। वहीं जवाब में England टीम 255 रनों पर ढेर हो गई। इसके बाद दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने उतरी टीम India ने 204 रनों का स्कोर बनाया और इस तरह टीम India को 404 रनों की विशाल बढ़त मिल गई। चौथी पारी में लक्ष्य का पीछा करने उतरी England टीम 158 रनों पर ही सिमट गई और भारत ने यह मैच 246 रनों के विशाल अंतर से जीत लिया। आपको बता दें कि आर अश्विन ने पहली पारी में बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए 5 विकेट हासिल किए थे, जबकि दूसरी पारी में 3 विकेट हासिल किए। वहीं पहला टेस्ट खेल रहे स्पिनर जयंत यादव ने कुल 4 विकेट लिए, जबकि मोहम्मद शमी और रवींद्र जडेजा ने 2-2 विकेट चटकाए। भारत England के बीच सीरीज का पहला टेस्ट तो ड्रा रहा था, लेकिन दूसरे मैच को जीतकर भारत ने सीरीज में बढ़त बना ली है। मैच की शुरुआत में तेज गेंदबाजों के लिए मुफीद मानी जा रही पिच ने बाद में स्पिनर्स को मदद दी, जिससे भारत ये मैच जीतने में सफल रहा। देखते रहिए DB Live.